Good morning student question number five exercise 3.2 का सॉल्यूशन हम देखेंगे। क्या लिखा हुआ है? Half the perimeter of a rectangle whose length is four metre more than the width is 36 metre ठीक है? तो मीन्स आपको पैरामीटर गिवन है कितना? 36 मीटर लेकिन वो क्या है? हाफ़ ऑफ़ पैरामीटर है। एंड एक और चीज़ क्या गिवन है? Length is four more than width ठीक है? तो पहले हम कंसिडर करते हैं let length of garden is x and width of garden is y अब जो हमारी कंडीशन है उसको हम चेक उसको हम रीड करते हैं। कंडीशन क्या गिवन है? कि length is four more than width ठीक है? तो एक तरफ़ मैंने लिखा लेंथ एक तरफ़ मैंने लिखा विड्थ अब किसमें क्या लिखा हुआ है? Length is four more than width जिसके साथ ये लिखा हुआ होता है फोर मोर देन जो भी लिखा हुआ होता है, उसी के साथ ऐड कर देते हैं। तो क्या लिखा हुआ है? फोर मोर देन विड्थ तो विड्थ में फोर ऐड कर दीजिए आप। ये आप कॉन्सेप्ट या आप ये रिमेंबर रख लीजिए, जिसके साथ ये लिखा हो कि four more than four less than four time जिसके साथ ये लिखा हो, उसी में आपको करना है जो कुछ करना है। एडिशन या मल्टीप्लिकेशन तो इसमें क्या बोला है? फोर मोर देन मतलब एडिशन होगा। फोर मोर देन विड्थ तो विड्थ जो है, उसमें फोर ऐड कर दीजिए। तो विड्थ क्या था बच्चों? बाय था तो मैंने बाय में फोर ऐड कर दिया और इक्वल टू उसके एक्स के कर दिया। यही आपको रिमेंबर रखना है, यही कॉन्सेप्ट रिमेंबर रखना है, ठीक है। तो एक <clears throat> इसको देखेंगे हम। X equal to y plus four तो y लेफ़्ट साइड लेके गया तो मैं तो x minus y equal to four ये इक्वेशन फ़र्स्ट बन गया, ठीक है। अब क्या गिवन है? हाफ़ ऑफ़ पैरामीटर गिवन है कितना? 36 मीटर। तो अगर किसी रेक्टेंगल गार्डन का विड्थ लेंथ हो x, विड्थ हो y तो उसका पैरामीटर क्या होता है? तो पैरामीटर होता है two comma x plus y होता है, ठीक है। लेकिन हमें क्या गिवन है? हाफ़ ऑफ़ पैरामीटर। तो ये जो पैरामीटर है इसका मैं हाफ़ कर दूँगा तो two x plus y divide by two half कर दिया। तो क्या मिला? हाफ़ ऑफ़ पैरामीटर क्या मिला? एक्स प्लस वाई तो ये क्या गिवन है? 36 मीटर। तो x plus y equal to thirty six metre. ठीक है तो ये एक हमारा सेकंड इक्वेशन बन गया। तो हमें एक इक्वेशन मिल गया first x minus y equal to four एक इक्वेशन मिल गया हमें second x plus y equal to thirty six ठीक है तो हमारे पास दो इक्वेशन मिल गए। फिर हम सेम कॉन्सेप्ट जो हम पिछले 3.1 में करते आए हैं, दोनों इक्वेशन का ग्राफ प्लॉट करेंगे, जहाँ पे वो कट करेंगे वो उनके सॉल्यूशन होंगे, ठीक है। तो ये आपको सॉल्व करना है, ग्राफ प्लॉट करना है, जैसा कि हमने क्वेश्चन नंबर वन में किया है, ठीक है। अब हम <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। इसी में, इसमें तीनों कंडीशन के बारे में पूछ लिया गया है जो हमने पढ़ी है, intersecting line, parallel line and coincident line. तो इसके लिए सबसे पहले आपको जो इसका बेसिक कॉन्सेप्ट है वो पता होना चाहिए।
ठीक है। सो मैंने आपको फर्स्ट वीडियो में आपको कॉन्सेप्ट बताया था और ये आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है ये। अगर फर्स्ट कंडीशन सेटिस्फाई होती है तो इंटरसेक्टिंग लाइन होती है, सेकंड कंडीशन सेटिस्फाई होती है तो कोइंसिडेंट लाइन होती है और थर्ड कंडीशन सेटिस्फाई होती है तो पैरेलल लाइन होती है। ये हमें रिमेंबर रखना है, ठीक है। तो हम बच्चों स्टार्ट करते हैं question number six. Question number six में क्या गिवन है? गिवन लीनियर इक्वेशन, एक लीनियर इक्वेशन गिवन है two x plus three y minus eight equal to zero और आपको एक और लीनियर इक्वेशन लिखना है टू वेरिएबल का, जिसमें पहला कंडीशन क्या है कि इंटरसेक्टिंग लाइन बन जाए पहली कंडीशन पे, सेकंड क्या है या तो पैरेलल लाइन बन जाए, थर्ड क्या है कोइंसिडेंट लाइन बन जाए। तो पहली कंडीशन हम लेके चलते हैं, पहली कंडीशन क्या है इंटरसेक्टिंग लाइन बने। तो <clears throat> एक इक्वेशन हमने लिख ली, इसको अगर मैं बोलूँ इस इक्वेशन का ए वन क्या होगा तो ए वन होगा टू, बी वन क्या होगा थ्री एंड सी वन क्या होगा माइनस एट। देख लीजिए आप इस इक्वेशन को two x plus three y minus eight equal to zero को इस कंपेयर कराएंगे हम a one x plus b one y plus c one equal to zero से। तो ए वन क्या हो गया टू, बी वन क्या हो गया थ्री एंड सी वन क्या हो गया माइनस एट। जैसे कि हम प्रीवियस करते आए हैं, एक्स के पहले क्या है ए वन, यहाँ पे एक्स के पहले क्या है टू, तो a one equal to two, y के पहले क्या है बी वन, यहाँ वाई के पहले क्या है थ्री, तो b one equal to three, यहाँ पे सी वन कांस्टेंट है, सी वन यहाँ पे क्या लिखा है माइनस एट, तो c one equal to minus eight. तो पहली कंडीशन क्या है इंटरसेक्टिंग लाइन। तो इंटरसेक्टिंग लाइन की कंडीशन क्या होती है a one by a two is not equal to b one by b two, ठीक है। तो पहले अगर हम <clears throat> देखें a one by a two का रेशियो अगर आप लेंगे, ए वन लिख लेंगे टू, जैसे देखिए यहाँ लिख दिया मैंने ए वन की वैल्यू टू एंड यहाँ पे ए टू, ए टू की वैल्यू हमें नहीं पता, तो ए टू की वैल्यू हम कुछ भी ले सकते हैं, ये आपके ऊपर है, आपको जो लेना हो वो ले सकते हैं। लेकिन कंडीशन क्या सेटिस्फाई होना चाहिए कि a one by a two का रेशियो कभी भी b one by b two के रेशियो के इक्वल नहीं आना चाहिए, ठीक है। तो मैंने कंसीडर, मैंने कुछ भी वैल्यू ली, <clears throat> मैंने सपोज ए टू की वैल्यू ली फाइव, बी टू की वैल्यू ले ली सेवन एंड सी टू की वैल्यू ले ली टेन। ये आपको लेना है, कुछ भी ले सकते हैं आप, ए टू थ्री भी ले सकते हैं, बी टू टू भी ले सकते हैं, सी टू टेन भी ले सकते हैं, ठीक है। तो अगर मैंने यहाँ पे ली फाइव सेवन टेन, तो मैंने रेशियो चेक किया a one by a two क्या होता है, a one by a two का रेशियो क्या हो जाएगा, ए वन की value two, b one a two की वैल्यू फाइव, ठीक है। B one by b two का रेशियो देखा, बी वन कितना दिया है क्वेश्चन में, गिवन है थ्री, बी टू मैंने कंसीडर किया है, क्या क्या कंसीडर किया है सेवन, ठीक है। तो अब मैंने चेक किया क्या ये रेशियो इक्वल है, तो ये रेशियो इक्वल नहीं है, तो ये कंडीशन जो इंटरसेक्टिंग लाइन की है इसको सेटिस्फाई करते हैं, यस सर सेटिस्फाई करते हैं। तो क्या मैं इन तीनों का यूज़ करके एक इक्वेशन लिख सकता हूँ, क्योंकि जनरल इक्वेशन क्या होती है हमारी A x plus b y plus c तो इसमें मैं क्या वैल्यू रख दूँगा? A two x b two y plus c two तो आप रखिए वैल्यू ए टू की वैल्यू क्या हो जाएगी? फाइव एक्स बी टू क्या हो गया? सेवन बाय और सी टू क्या हो गया? टेन तो ये इक्वेशन बन गई इक्वल टू ज़ीरो तो इस इस इक्वेशन एक इक्वेशन ये है और एक इक्वेशन <clears throat> आपको गिवन थी। इन इक्वेशन के पेयर्स को आप जब बनाएँगे तो आपको पहली कंडीशन मिल जाएगी क्या है ये इंटरसेक्टिंग लाइन मिलेगी। तो ऐसे ही आपको पैरेलल लाइन के लिए करना है और कोइंसिडेंट लाइन के लिए करना है। आपको एजम्पशन करना है कि A two A one A one B one C one की वैल्यू आपको क्वेश्चन में गिवन है। A one B one C one given है। आपको A two B two C two assume करना है on the basis of this conditions ठीक है, चलिए सेकंड कंडीशन देखते हैं क्या है पैरेलल लाइन की। <clears throat> तो पैरेलल लाइन की कंडीशन देखते हैं क्या होती है। पैरेलल लाइन की कंडीशन ये होती है A one by A two is equal to B one by B two but not equal to C one by C two तो A one A B one C one हमारे पास था already two x plus three y minus eight equal to zero ये गिवन है। तो ए वन क्या हो गया टू बी वन क्या हो गया थ्री एंड सी वन क्या हो गया माइनस एट <clears throat> अब आपको ए टू और बी टू और सी टू इस तरह से एज्यूम्सन करना है कि A one by A two का ratio B one by B two के इक्वल हो जाए but C one by C two के इक्वल नहीं हो। तो हमने जैसे अब मैंने यहाँ पे लिखा फोर यहाँ पे ए टू लिया फोर बी टू लिया सिक्स और सी टू लिया माइनस थ्री आप कुछ भी ले सकते हैं रैंडमली लेकिन बस आपको ये कंडीशन फुलफिल कर रहा है जो ऊपर लिखी हुई है। तो मैंने अगर ए टू लिया फोर बी टू लिया सिक्स और सी टू लिया माइनस थ्री तो मैं फिर रेशियो चेक करूँगा इनके A one by A two B one by B two and C one by C two देखिए A one by A two तो ए वन क्या था टू ए टू क्या था फोर तो मैंने यहाँ पे पुट कर दिया टू बाई फोर ऐसे ही B one by B two B one क्या था थ्री बी टू क्या था सिक्स तो थ्री बाई सिक्स रख दिया। And C one by C two क्या था minus eight by minus three यहाँ रख दिया। इनको मैंने और सॉल्व किया, ये टू बाई फोर था तो टू वन ज़ा टू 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 ज़ा फोर वन बाई टू आ गया। ऐसे ये थ्री बाई सिक्स था तो क्या हो जाएगा वन बाई टू आ जाएगा। And C one by C two क्या <clears throat> कुछ भी कट क्रॉस हो रहा है यहाँ पे डिवाइड हो रहा है, नहीं हो रहा है तो ये हो जाएगा एट बाई थ्री माइनस से माइनस कैंसिल। तो हम देखेंगे कि ये <clears throat> इसमें क्या देखने को मिल रहा है A one by A two का रेशियो जो है B one by B two के इक्वल है, क्योंकि ये वन बाई टू है, ये भी वन बाई टू है बट ये C one by C two के इक्वल नहीं है, क्योंकि C one by C two क्या मिल रहा है एट बाई थ्री तो हमारी ये कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है, ठीक है। तो हमें <clears throat> ये जो हमने कंसिडर किए थे A two B two C two इनको यूज़ करके एक इक्वेशन बना लेना है। तो जनरल इक्वेशन क्या होती है? A x plus b y plus c तो ए टू की वैल्यू क्या रख देंगे हम? ए की जगह क्या रख देंगे? फोर तो फोर एक्स बी की जगह क्या रख देंगे? सिक्स सिक्स बाई और सी की जगह क्या रख देंगे? Minus three equal to zero तो ये एक इक्वेशन बन गया, ठीक है? ऐसे ही आपको थर्ड के लिए करना है। थर्ड क्या है? कोइंसिडेंट लाइन ठीक है, चलते हैं। <clears throat> थर्ड की कंडीशन क्या है? कोइंसिडेंट लाइन तो कोइंसिडेंट लाइन की कंडीशन क्या होती है वो देख लीजिए। A one by A two is equal to B one by B two is equal to C one by C two ठीक है तो हमारे पास क्वेश्चन में A one B one C one तो गिवन ही है टू थ्री माइनस एट जैसे हमने पहले निकाला था। कंपेयर करके टू थ्री माइनस एट ठीक है, आपको एज्यूम करना है A two B two C two ठीक है। तो मैंने लास्ट कुछ भी एज्यूम किया ए टू ले लिया सिक्स बी टू ले लिया नाइन और सी टू ले लिया माइनस ट्वेंटी फोर अब इनके रेशियो चेक करें A one by A two B one by B two C one by C two तो ए वन क्या है टू ए टू क्या है सिक्स तो यहाँ रख दिया two by six B one क्या है थ्री और बी टू क्या है नाइन तो यहाँ रख दिया three by nine C one क्या है माइनस एट सी टू क्या है माइनस ट्वेंटी फोर तो यहाँ पुट कर दिया minus eight by minus twenty four इनको मैंने और सॉल्व किया टू वन ज़ा टू टू थ्री ज़ा सिक्स तो वन बाई थ्री ऐसे ही थ्री थ्री ज़ा nine one by three eight three ज़ा ट्वेंटी फोर तो वन बाई थ्री फिर मैंने देखा कि A one by A two का ratio one by three B one by B two का one by three C one by C two का वन बाई थ्री तो ये तीनों इक्वल आ रहे हैं, तीनों इक्वल आ रहे हैं सर तो ये कंडीशन को सेटिस्फाई करते हैं यस सर तो अब जो मैंने लिए थे A two equal to six B two equal to nine C two equal to minus twenty four इनका यूज़ करके एक इक्वेशन को <clears throat> बना लेना है। तो इक्वेशन क्या क्या होती है? A x plus B y plus six तो ए टू ए टू की जगह क्या रख जाएगा? ए एक्स तो ए की जगह क्या रख जाएगा? सिक्स बी बाय तो बी की जगह क्या रख जाएगा? Nine and C C as it is C क्या है? Minus twenty four equal to zero तो ये आपकी एक क्वेश्चन बन गई, ठीक है? ओके बच्चों, अब हम।